मात्र 11,000 में सेल हुई ना गाई 11,000 में गाई सेल हुई है उसकी जानकारी दे रहा हूं में तो भाई साथ ये 11,000 वाली गाई आपने सेल करी किसको करी है से गुजरात की गीर गाई मिलती है करीब सो से डेड़ सो गाई उबनद्द हैं दूर दूर तक गाई दिख रही है हमें जई स्री राम दोस्तो किसान सातियो आप लोगों की मांग थी गीर गाई की तो आज स्पेशल गीर गाई का वीडियो लेके आया हूं आपके लिए तो आप देख रहे हैं सुंद्रेल जहां गीर गाई का गड़ कहा जाता है MP में तो वहां से आपको गीर गाई दिखाई जाएगी तो पियर गीर गाई जो 85 से 90 परसेंट गीर गाई यहां मिलती है तो आप सभी गीर गाई देख लीजिए एक से वड़कर एक गाई मिलेगी आपको तो इन गीर गाई की पूरी जानकारी लेंगे और आप लोगों तक सेयर करेंगे तो दोस्तो उससे पहले निवेदा ने चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सस्क्राइब करें आपका दोस्त नरेंद्र प्रजापत गीर गाई की जानकारी लेकर आया है तो हम मालिक से बात करते हैं आगे आईए आप इधर आईए क्या नाम है आपका उमेद भाई कहां से हो आप सुन्द्रेल से हो किती गाई मतलब अपने पास अभी उपलब्द है अब अपने पास दस गाई है कब आती है यह हमीशा हम रहती है यहीं रहती है खतम होने के बाद फिर किती गाड़ी बंद मल गाड़ी में किती आती है आडगाई पहुचती है इनके पास और शानदार नसल है प्यूर गीर में मिलेगी अपने पास अच्छा उसकी ग्यारंटी अपने हम फूल ग्यारंटी है तो सुन्द्रेल जो की धारजिले में पढ़ता है क्या है धारजिले में है तो एक गाय आप खुली अच्छे वाली कि उधर ले ना बाहर के साइट इस गाई को हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से आपको दिखा रहे हैं जो प्यूर ब्रेड लाइन की गाई जिसे यह भी दूद्ध देरी है गाबन कितने दिन की देर है इसमें दस दिन की कौन सा अब यहां ते इसका तिसरे में देगी कहा की गाई है यह बावनगर की है घुमाई यह थोड़ा और उधर ले जाओ उधर गुमा के इधर लिया वापिस गुमा लो इधर दूद्ध कितना निकाल लेगी है 14 लिटर देन का क्या कीमत रखी इसकी कीमत रखी है 14 लिटर और पूरी सफुद गाई है अच्छा फाइनल कहां तक अपन इसको दे देंगे यह बताईए आप तो कोई ग्राक आपके पास आता है सत्तर तक दे दोगे सत्तर तक फाइनल हो जाई की दोस्तों है और इनकी अगली गाई कवर करेंगे हम ले आई इसको दूसरी वाली ले लो अब सभी कीमत की गाई है सबसे ज़्यादा कीमत की कौन सी है वो लीजी आप तो यह वाली लीजी उदर बहार निकलने के बाद ही गाई दिखती है क्योंकि अंदर अंधेरा है और पूरी जायनकारी लेंगे और शेयर करेंगे कि यह अभी कौन से ब्यांत में होगी यह तीसरे में इसमें दूसरे में कित्ता दूद दिया था आटाट लीटर अभी कित्ता निकालेगी है कंसे कंतो अटाटा लिटर से ज्यादा देगी अच्छी गाई है सपुद गाई यह देख लीजिए आप और गीर गाई की पीवर पेचान बताओगे आप यह देखो कान मुड़े हुए कान मुड़े हुए पूरे कुंडले सिंग है कुंडले सिंग हाँ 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 यह नाभी की साइज है ना हाँ और और गड़ कंबल गड़ कंबल हाँ अच्छा इसको कित्ते दिन अभी आवान है ना कित्ते दिन लेगी बंदरा से सोला दिन इसकी क्या कीमत रख रहे है अपन पिंचान नोहजार फैनल इंक्यान में इंक्यानों में 85 तक करो गोई घ्राक आईगा तो जान इंक्यान नोहजार थीक है घुमा के लिए इसको एक से बढ़कर एक इनके पास गिरग आई है यह देख लीजी आप लास्ट में वो बड़ी वाली भी गाई है ना और इसमें सबसे चोटी काम उम्मर में कौन सी है एक बार इसको छोड़ो फिर उसके बाद बड़ी वाली को छोड़ना गीर गाई खरीदने के सोकिन और देशी नसल की वीडियो अच्छा यह फस्ट वेत में है फस्ट व्यात की गाई देशी नसल आपकी मांग थी स्पेशल वीडियो लेकर आया हूँ एक बार ओर थोड़ा गॉल घुमा दीजिए इसको यह देख लीजिए आप बहुत अच्छी गाई हाइट वाइट बढ़िया है यह कित्ता दूद देदेगी दस लीटर फस्ट व्यात में है क्या कीमत रख रहे हैं इसकी यह साथ हजार देने का देने का पचपन हजार रुपे पचपन हजार रुपे में मिल जाईगी है सुन्द्रेल जो की निमाड अंचल की एक फेमस जगह है जहां से आप ले आईए गीर गाई गुजरात की ले जा सकते हैं बहुत अच्छी गाई मिलती है यहां और आप लोगों की मांग थी इसलिए मैं पहुँचा हूँ सुन्द्रेल जहां से आपको डिट देंगे गायों के बारे में और आप लोगों की भी मांग थी कि देशी नश्ले पर वीडियो बनाईए तो इस स्पेशल बना रहे हैं खोलिए इसको एक अच्छी बड़ी गाई जो उसका खंदोल बोलते उपर बहुत शांदार है और उसको खुलवा रहे हैं कि में लुक्त है छबान सबी घ्यावन ही रखते हैं जन्यूँ ही रखते अच्छा के जनती हीँ यह जहीं यहां के जनती है बहुत अच्छी है तो यह कौन सब यहеромते इसका यह दूसरा है दूसरा कि कितना देगी हैं इसका पीचे अपने पास अभी कोई एक जनी हुई है गाई है एक उसको ले आई है एक आपको जो गाई जन चुकी है बच्चा दे दिया है उसको हम दिखाएंगे और आप लोगों तक सेयर करेंगे तो यह देख लीजी आप यहां बड़ा डेरी फार्म बनाओ है डेरी फार्म तो नहीं बोला जाएगा लेकिन गुजरात की गीर गाई मिलती है करीब सो से डेर सो गाई उ देख रही है हमें एक मिनिट दादा उधर आ रहा हूं मैं यह सिंगों की बनावड देख लीजिए सबी नसल की यह वाली गाई यह नीचे क्या है केड़ा है कितने दिन का है पर्सो अपने यह जना हुआ है तेयार है दिया यह बाहर ले आई है ठीक है ठीक है कोई बात नहीं है इसका कौन सा व्यांत होगा दूसरा है यह कितना दूद निकालती है भी बारा किलो छेचे किलो टाइम का ठीक है बांद दीजिए इसका क्या किमत लगा रहे है इसकी कीमत लगा रहे है सत्तर अजार के पेंसर तक दे देंगे आजाई है अधर आजाई है वह वाली गाय अपनी ती क्या अच्छा हां तो एक बार फिर से अगर किसी को गाई खरीदना है तो मैं भाई साब का पूरा नाम पता एड्रेस बता रहा हूं जरूर आप संपर्क करें इससे भी बढ़िया और सभी तरह की गीर गाई जो की दस लीटर से लगा के ज्यादा से ज्यादा कहां तक की दूदर ज्यादा अठरा लीटर तक की मिल जाएगी इनके पास उनसे आप जरूर एक बार में नम्बर लेता हूं और एक बार पता लेता हूँ, फिर से एक बार आपका नाम बताईए, उमेद भाई, सुन्द्रेल से और गाई अपनी गुजरात की है, आप सेल करते हो, यही पे न, कभी भी आ जाएं, कभी भी एनी टाइम, कोई शुट्टी उट्टी तो नहीं रहती न, आपका मोवाइल नंबर, इस नंबर पर आप संपर्क कर लें, मध्यप्रदेश से आप यह वीडियो देख रहे हैं, जो धार डिस्टिक में सुन्द्रेल हैं, और एक मात्र 11,000 में सेल हुई न, गाई, 11,000 में गाई सेल हुई है, उसकी जानकारी दे रहाओं में, बहई साप, यह 11,000 आप ने सेल करी है, किसको करी है सेल, यह दान में दी है, कहा पर, महेशवर जी है, यह देख लीजए यह दी है, और 11,000 ले आप ने, और दिया और दिया अच्छा गाई भी दिया और 11,000 साथ में भी दिया ये गाई भी महेसवर्दान में मंदीर में ना मंदीर में दिये और 11,000 रुपे भाई साथ आप ने यहां से दिये हैं तो एक बहुती अच्छा काम जो की बढ़िया लगा में को इसकी बच्ची है यह यह बच्ची देख लीजिए इसकी किते दिन की है यह पांच दिन की बच्ची देख लो आप तो सभी तरह की गाई उपलब्द है एक बार आप इन भाई साप से भी में संपर्क करवाता हूँ आपका नाम क्या है अबू भाई अबू भाई थोड़ा इधर आजाईए आप यहाँ पर इनके पास करीब 100-200 गाई है तो यह तब जो देख रहे हैं आप सब अलग-अलग भाईयों का बना हुआ है एक बार इनसे भी मिलते हैं इनसे भी आप संपर्क कर सकते हैं तो आप कहां से हैं सुन्द्रेल से सुन्द्रेल से हो आपका नाम क्या बताया अब अबू भाई मोबाईल नंबर सिंत्याणू निन्नाणू पित्यासी इकीस अडशाट इस नंबर पर आप भी संपर्क करें अगर गाई खरीदना है तो अभी कोई खरीदने वाले हैं प्छिर 555 इ temps है में गाई खरीदना है पहले कभी ले गई गया इसे लिए अच्छी कई रेती है कि जित्ता दूद्ध बताते हैं तर्य देती है नाल्चा में कहां से हो आप ये वाइस साप नालचा पहले भी गाई ले गए और अभी को इसी गाई जमी आपको कौन सी यहाँ पर किते में खरी दिया आपने अभी खरी दिने चल रहा है क्या मांग कर रहे हैं इतनी बड़ी गाई यह क्या आपका क्या लग रहा है देख सकते हैं एक बार उस गाई को ठीक है एक लाग दस हजार वाली गीर गाई हम देखते हैं और भाई साब नब्बे हजार रुपे उस गाई की किमत लगा रहे हैं तो बहुत इंट्रेस्टिंग वीडियो है और पूरी अंतक देखे आप यह वाली गाई यह गीर गाई एक लाग दस हजार मांगे इसकी और नब्बे हजार भाई साब ने नालचा से हो ना नालचा से लगाए हैं मालिक को ने आप सामने आओ ना मालिक सामने खड़े हैं बाई साब एक बार खोल के दिखा दोगे गाई को दिखाओ इधर लेना है बहुत अच्छी गाई प्यूर ब्रीड में और बड़ी गाई पूरी जानकारी लेंगे इस गाई की और आप लोगों तक सेहर करेंगे तो भाई सब कौन से ब्यात में अभी है थर्ड में अभी जन गई क्या अभी प्रेगनेट है कितने दिन की यह अभी दस पंदरा दिन दे रही है दूद कितना देगी है अठारा से बीज देगी मार रही है अच्छा खुजवालने के लिए तो यह कहां की गाई है यह है गुजरात की बान गर के गुजरात बाहुण किए है फाइंटल कहां तक दें गें ऐसको अपने को सेहल करने का मन ने एक त्धी पीनचान्हों और तक अच्छ़ में हो दो पिनचान्ह गाई थीक्या बढ़ा है आगे लेजीए इसको बहुत अच्छी गाई हाइट में बड़ी है और शानदार गाई है तो दिये गए नंबर पर आप जरूर संपर्क करें मालिक से एक बार हम नाम पता पूरा लेते हैं और अच्छा अच्छा बाइसाब आपका नाम बताई है महराब खान है ना अपका मोबाइल नंबर डबल नाइन इस नंबर पर संपर्क करें गाई खरिचने के लिए आप गाई लेने आयो कहां से आप देखने आयो कहां से भीया करें करावत कसरावत पास में आई गाई घरिजने पहुंचे हैं और एक बार पूरा गिर गाई का आप देख लीजिए जहां करीब सो डेड़ सो गाई उपलब्द हैं और सो दो सो गाई आती जाती रहती है कि अ कि अ कर दो सब्सकी अ कर दो और कर दो दो तो कि अ एगोंगे